जहाँ एक तरफ गर्मी आते ही लोगों को पानी की समस्या नज़र आती है, वहीं दूसरी तरफ नदी तालाब भी सूखने लगते हैं। पानी के लिए हाहाकार मच जाता है। वहीं दूसरी तरफ दरभंगा सदर प्रखंड के रानीपुर पंचायत के नवटोलिया, चांदपट्टी, जहां नए लोग घर बनाकर रह रहे हैं, एवं सारा मोहम्मदपुर पंचायत के कुछ इलाकों में जहां लोग ज़मीन खरीद कर मकान बना कर रह रहे हैं, चारों तरफ जल जनाव जल जमाव बना रहता है। यह क्षेत्र दरभंगा शहर से सटे Darbhanga Sakri road flour mill के पीछे का है। स्थानीय लोगों का कहना है कि कंगवा गुमती से डीएवी स्कूल तक भारत सरकार की भूमि को जो नाला स्वरूप में है, लोगों ने अतिक्रमण कर लिया है, जिससे कि रेलवे का पानी इस जगह आकर जमा हो जाता है, जिसके कारण कई समस्याएं हो रही हैं। गर्मी में पानी बदबू करता है, कई तरह से बीमारी भी हो सकती है। प्रशासन से हम लोग मांग करते हैं कि कंगवा गुमती के उत्तर नाला की उगाही कर इस समस्या से हम लोगों को निजात दे। इन लोगों का कहना है कि जिलाधिकारी, सदर अनुमंडल पदाधिकारी एवं अंचलाधिकारी, वहीं दरभंगा नगर निगम को हम लोग ने कई बार आवेदन दे चुके हैं, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। इस संबंध में रानीपुर पंचायत के मुखिया राजकुमार दास ने कहा कि पंचायत में जो छोटी बड़ी नाली हैं, सड़क हैं, उन्हें हम लोग तो ठीक करा पाते हैं, लेकिन शहर के इर्द गिर्द जो बड़े बड़े नाले हैं वो हम लोग के बस की बाहर की चीज़ है। इस कार्य को स्थानीय विधायक या सांसद ही करा सकते हैं। पंचायत स्तर में जो छोटे मोटे कार्य होते हैं उसे हम कर देते हैं, लेकिन हमारे पंचायत में जो बड़े बड़े नाले हैं, जैसे कंगवा गुमती से डीएवी स्कूल तक, इस बड़े बड़े नालों का निर्माण इन्हीं लोगों के प्रयास से हो सकता है। अब देखना यह है कि गर्मी से पूर्व ये जल जमाव है, इससे यहाँ के लोगों को निजात मिलता है या नहीं। Darbhanga Darshan से मनोज झा।
चाहिए और वो नहीं हो रहा।
तो वो नहीं हो रहा है, आगे फिर कई क्या क्या करेंगे आप लोग?
हम लोग तो चाहते हैं कि सरकार की तरफ से हो जाए।
अच्छा, ये शहरी क्षेत्र है या ग्रामीण क्षेत्र है?
और यह अभी तो अभी ग्रामीण क्षेत्र है।
या, कौन है यहाँ के आपके सदस्य, कौन है यहाँ के मुखिया या सरपंच?
यहाँ यहाँ राजकुमार दास मुखिया हैं रानीपुर नोट
उनसे आपकी बात हुई है?
अभी तो बातें नहीं हुई है लेकिन हम लोग एक बार भेंट किया था लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई।
हाँ। हाँ। नाम बताइए।
मेरा नाम अशोक कुमार गुप्ता हूँ।
श्रीमान जैसा कि देख रहे हैं कि यहाँ पे चारों तरफ पानी पानी रहता है और ये बारह मास रहता है और बाढ़ के समय में यहाँ का स्थिति बहुत ही भयावह हो जाता है। कमर से ऊपर तक पानी चला आता है, जिसके कारण कि सारा काम ठप हो जाता है। और जैसे पिछले साल भी इतनी पानी, इतने पानी हो गए कि दो महीने तक निकलना मुश्किल था। सामान भी लाना यहाँ पर खाने पीने के भी सामान जो बेसिक जो काम था वो भी नहीं हो पा रहा था। तो इसी कारण से हम लोगों का सरकार से अनुरोध है कि इसको जल्द से जल्द कार्रवाई करें और।
हमारे यहाँ तो समस्या है, बहुत समस्या है, जो उसका निदान बहुत हो चुका है, थोड़ा बहुत बाकी है। मेन बाकी है नाला, जो नाला निर्माण इतना पैसा पंचायत को मिल नहीं रहा है कि नाला निर्माण करें। मेन नाला को, मेन नाला तो या विधायक जी करेंगे या सांसद जी करेंगे या सरकार द्वारा जो भी योजना है उससे किया जाएगा। मेन नाला अगर बना देते हैं तो हम लोग गली नाली का एकदम समय एकदम तत्पर है कि गली नाली जोड़ देंगे उसमें और हम यहाँ नाला का समस्या का समाधान हो जाएगा। लेकिन यहाँ मेन नाला जैसे बेला दुल्ला ले लीजिए और क्या कहते हैं बेला शंकर, उसमें आता है बेला दुल्ला में रानीपुर, नपटोलिया, डिहुली, चंदनपट्टी, ये सब आता है। उसमें भारी मात्रा में पानी का जमाव होता है, क्योंकि वो शहर का पानी टोटल जितना है टोटल पानी इसी मोहल्ला में आता है। और कुछ आदमी उस नाले को अतिक्रमण करके अपना घर बना लिए हैं, कुछ बना लिए हैं। कई बार जिला प्रशासन डीएम साहब को और अंचलाधिकारी महोदय को लिखा गया है, लेकिन उस पर कोई कार्रवाई नहीं हो रहा है। उसी के कारण जो है वहाँ का जल जमाव के कारण वहाँ बहुत प्रदूषण भी फैल जाता है, खास करके बरसात में तो और बेसी हो जाता है। अभी तो थोड़ा बैसाख में सूख भी जाता है, लेकिन समस्या हमेशा रहता है, चौबीस घंटा हर एक महीना में रहता है समस्या पानी का। और वहाँ हम लोग चाहते हैं जिला प्रशासन महोदय से कि जल्द से जल्द उनको अगर पानी का समस्या का समाधान कर देते हैं, मैं नाला का क्लियर कर देते हैं, तो हम लोग कोशिश करेंगे जो भी गली नाली का काम है वो पूरा करके और हम अपने पंचायत का समस्या ना पानी के से निजात दिलावेंगे।
अच्छा बताइए।